तो पोइट्री सेक्शन के नौ नंबर आपने तैयार कर लिए, ठीक है। और फिर बता दूं, बहुत सारे इशू थे मॉडल पेपर को, हर कोई देख के ये कह रहा है कि मॉडल पेपर के अकॉर्डिंग क्वेश्चन आंसर पोइट्री में नहीं आएंगे, है ना। एक बात बताओ, अगर क्वेश्चन आंसर आ गए, मॉडल पेपर तो एक झलक है कि इस जैसा एग्जाम में पेपर आ सकता है। मॉडल पेपर में है क्या, उन्नीस बीस के क्वेश्चन उठा के दे दिए पूरे के पूरे। ग्रामर में वही एग्जाम्पल वही उठा उठा के, संस्कृत उठा लो, चाहे कोई से भी एग्जाम्पल देख लो। मैंने मॉडल पेपर सोल्व भी नहीं कराया, इसीलिए नहीं करवाया क्योंकि मतलब नहीं उसका। आप अगर ये क्वेश्चन आंसर याद नहीं करते हो पोएट्री सेक्शन के, तो सीधे सीधे पाँच नंबर आपके चले जाएंगे, ठीक है। और फिर आप क्या सोचोगे कि मॉडल पेपर में तो दिया हुआ ही नहीं था, ये कोई ऑप्शन है क्या? एग्जाम के अंदर आप बोर्ड वालों के साथ कंप्लेन भी दर्ज नहीं करा सकते, क्योंकि बोर्ड वाले क्या कहेंगे कि सिलेबस में मेंशन था। मेन चीज़ क्या है, सिलेबस। सिलेबस क्यों जारी किया जाता है कि बच्चे इस सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी करो, मतलब इसमें से आपका पेपर बनेगा। अब सिलेबस के अकॉर्डिंग आप नहीं पढ़ते हो तो नुकसान तुम्हारा है। सिलेबस के अंदर स्पष्ट साफ साफ पोइट्री के अंदर पाँच नंबर के क्वेश्चन और चार नंबर के स्टेंजा आ रही आएगा और आ रहा है, समझ गए। अब आप जानो, आपका काम जाने। आप अगर नहीं करते हो तो मत करो, कोई बात नहीं। आ गया तो फिर सोच लेना, और फिर आपके पास ऑप्शन नहीं रहेगा और कंप्लेन आप करा नहीं सकते क्योंकि सिलेबस में मेंशन है। सेम टू सेम बुक की बात करता हूँ, आपके पास दो बुक है, Golden Rays और Resolution, ठीक है। Golden Rays 14 मार्क्स की आ रही है अकॉर्डिंग टू सिलेबस 2021 न्यू सिलेबस। चौदह नंबर की Golden Rays आ रही है और टेन मार्क्स की आपकी Resolution आ रही है, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, कुछ चैप्टर आपके डिलीट हो गए हैं, वैसे ही पचास परसेंट तो कोर्स है यार, हद मार के पंद्रह बीस क्वेश्चन याद नहीं कर सकते आप। हंड्रेड परसेंट कोर्स जो आपके आगे चले गए स्टूडेंट वो हमेशा आपसे आगे रहेंगे, तो कम से कम इतना तो करो। चैप्टर आपके पास है पहला, सेकंड डिलीट है, तीसरा, चौथा, पांचवा डिलीट, छठा, सातवां डिलीट, आठवां, नौवां और दसवां और शायद ग्यारहवां भी डिलीट, ऐसा कुछ है। ये चैप्टर ओनली फॉर आपके आ रहे हैं, मिला के फोर्टीन मार्क्स का Golden Rays से आपके पेपर आएंगे। कैसे आएंगे? दो तो सीन पैसेज आते हैं, वो सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव वर्ड्स के आते हैं ना, उसमें तीन तो क्वेश्चन होंगे, एक वो आपका वोकेबलरी टाइप होगा, चार नंबर का एक, चार नंबर का, तो दो पैसेज हो गए आठ नंबर के, ठीक है। ये ध्यान रखना, ये बुक से आएंगे। कहाँ से आएंगे? बुक से आएंगे, बुक से। आठ नंबर तैयार हो गए। तीन क्वेश्चन पहले में पैसेज में, तीन क्वेश्चन सेकंड पैसेज में, छः नंबर और एक एक नंबर की वोकेब, मतलब जो उससे वो आपका अपोजिट पूछ सकते हैं, उससे रिलेटेड वो आप समझ रहे हो, उस, उसी एक वर्ड दे देंगे, उसका आंसर उसी में से देना है। वो आपको मैं पैसेज का अलग वीडियो बनाऊंगा ट्रिक के साथ, तो वो देख लेना। अब बात आई नीचे फिर कि और क्या आएगा, आठ नंबर तो ये हो गए, पीछे बच गए छः और रह गए, चौदह है ना, तो सिक्सटी वर्ड्स का दो क्वेश्चन आएंगे, सिक्सटी वर्ड्स के दो क्वेश्चन आएंगे, साठ साठ शब्द हो गए, उसमें आपको एक करना है, एक करना है मतलब तीन नंबर का हो गया, दो ऑप्शन रहेंगे, दोनों में से कोई एक करना है। और तीस से चालीस शब्दों में दो क्वेश्चन आएंगे, कोई एक करना है तीन नंबर में। ये मैटर पूरा का पूरा आपका Golden Rays का है, छः नंबर की तैयारी ये यहाँ आपकी सीधी सीधी है, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, पैसेज तो अलग से करेंगे अपन।
ये इनमें जो क्वेश्चन आंसर आ रहे हैं इसको पूरा मैंने ध्यान में रखा है, अट्ठारह उन्नीस बीस के पेपरों की छानबीन करके ज़बरदस्त, क्योंकि रिपीट बहुत कम होते हैं, बहुत ना के बराबर रिपीट होंगे, होंगे नहीं। तो इन दोनों को ध्यान में, मतलब उन पेपर्स को ध्यान में रखते हुए इन दोनों के मैंने आपके मोस्ट क्वेश्चन लगाए, मात्र ट्वेंटी क्वेश्चन, बीस प्रश्न, बस बीस क्वेश्चन आपको आज के आज याद करने हैं, अभी के अभी याद करना है। जैसे जिस स्टूडेंट ने मेरी बात को माना और जिसने रात को नौ नंबर तैयार किए, वैसे ही इसको मतलब ये आपको ठानना पड़ेगा। बाकी अदर सब्जेक्ट कुछ नहीं, आज का दिन सिर्फ इंग्लिश के नाम, क्योंकि ये एक अलग सब्जेक्ट है अस्सी नंबर का, और आराम से इंग्लिश को आप दो तीन चार दिन के अंदर, मुश्किल से फाइव डे के अंदर इंग्लिश पूरी पढ़ी जा सकती है, सब कुछ, कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है। और पढ़ना कैसे, मेरी मेरी बात सुनो, आप क्वेश्चन आंसर याद करते कैसे हो? इंग्लिश कोई बर्डन थोड़ी है, हम तो हमेशा तीन मेन सब्जेक्ट पढ़ा करते थे, एग्जाम टाइम में दस दिन में क्यों कर दिया, नाइन्टी करीब मार्क्स आ जाते इन सब्जेक्ट में, कभी कम नहीं आए। करना क्या है, आप ट्वेल्थ में साइंस मैथ्स पीसीएम ही पढ़ते थे, हिंदी इंग्लिश कभी नहीं पढ़ी, लास्ट में नॉर्मल के देश में पढ़ ली और वो भी स्मार्ट स्टडी कर ली कि पिछले साल पेपरों में क्या आया, क्योंकि ये कोई ज़्यादा वो वो बात नहीं। हाँ, इनकी ग्रामर मजबूत करनी है क्योंकि वो अपने फ्यूचर में आएगी, हिंदी व्याकरण मजबूत करनी है फ्यूचर में आएगी, संस्कृत व्याकरण तैयार करनी है फ्यूचर में आएगी, संस्कृत तो खैर वो फिर भी कम है, टीचर वगैरह भी देते हो तो संस्कृत भी काम आएगी। तो अब मेरी बात सुनो, लेकिन हिंदी इंग्लिश व्याकरण जरूर ध्यान रखना। अब यहाँ पर क्या है कि ये जो छः नंबर है थ्री प्लस थ्री, इसको कैसे याद करना है कि आप है ना, जितने मैंने ये बीस क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट लगवाए हैं, इन बीस क्वेश्चन और पढ़ डालो। क्वेश्चन मतलब आंसर पढ़ दो, और पढ़ना भी कैसे है, हिंदी भी साथ में पढ़नी है। हिंदी से क्या होगा, स्टोरी इमेज बन जाएगी, पूरी स्टोरी याद याद हो जाएगी। जाम्भोजी की बातें हैं, आपके जाम्भोजी बिश्नोई समाज चैप्टर अपना बहुत ही शानदार चैप्टर है। तो जाम्भोजी वाले जैसे आपने क्वेश्चन उठाया, तो पहले उस चैप्टर की पूछा क्या कि जाम्भोजी की जाम्भोजी की किन बातें से हमें क्या शिक्षा मिलती है, क्या बात मतलब जाम्भोजी की बातों से क्या शिक्षा मिलती है। तो अब उसको आप हिंदी में पढ़ लो, आंसर को भी हिंदी में पढ़ लो, अब उसके साथ में फिर इंग्लिश पढ़ो, एक बार सारे क्वेश्चन बीस बार, बीस बीस एक बार पढ़ दो, दो बार पढ़ दो, तीन बार पढ़ दो, सारे पढ़ के अब अपने मन से आप ऐसा सोचना कि आपको लगभग ऑलमोस्ट याद हो चुका होगा। फिर इनको कुछ लिख लो, ये टेस्ट बना लो छोटा सा, बीस के बीस कहीं रफ पेज में लिख लो, बस हो गया। इस तरीके से पढ़ना है। रिजोल्यूशन दस नंबर की आ रही है आपके इस बार, chapter one two four six eight nine eleven twelve, बाकी सब डिलीट, ये जो लिखे हैं वो आ रहे हैं। अस्सी शब्द के दो क्वेश्चन आएंगे, एक करना है पाँच नंबर का। फिर तीस से चालीस वर्ड के दो क्वेश्चन आएंगे, एक करना है तीन नंबर का। और बीस से पच्चीस से छोटे वर्ड छोटे क्वेश्चन आते हैं, बहुत ईजी ईजी, ये दो क्वेश्चन आएंगे, एक करना है दो नंबर का, हो गया पाँच तीन आठ दो दस, दस ये हो गए, तीन तीन छः और आठ चौदह ये हो गए। ये बात समझ में आ गई। पैसेज की बात नेक्स्ट वीडियो में। अभी बात करें अपन छः और दस, सिक्सटीन मार्क्स का ये आज का वीडियो है, नौ मार्क्स का वीडियो रात को। ये जो मैं पार्टीशन में स्टडी करवा रहा हूँ ना, ये एक तरीके का टाइम टेबल है, इसको जिसने फॉलो किया ज़बरदस्त स्मार्ट स्टडी कर चुके होंगे आप। ये एक सिलेबस कवर करने का टाइम टेबल की अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, ठीक है। तो आज का दिन इंग्लिश के नाम। अब देखो कौन से क्वेश्चन इसमें मोस्ट है, कौन से क्वेश्चन, और ये भी बता रहा हूँ, हालांकि बता तो इसमें भी रहा हूँ, तैयारी तो पूरे चौदह और छः चौबीस का ही है वीडियो, तो ट्वेंटी फोर का ही वीडियो है। कैसे कि फोर्टीन मार्क्स के जो, सॉरी वो आठ नंबर के जो पैसेज आ रहे हैं वो भी पैसेज मैंने मोस्ट बता दिए, पैसेज कहाँ से आ सकते हैं, ठीक है, लेकिन वे पैसेज लिखने कैसे हैं वो अलग बता दूंगा। अब मेरी बात सुनो कि क्वेश्चन आंसर की मैं अगर बात करूं तो पहला क्वेश्चन है आपके चैप्टर थ्री में से। मैंने चैप्टर वन से क्वेश्चन आंसर एक दो तीन लिए हैं, वैसे दो मोस्ट है, ज़्यादा लोड नहीं लेना क्योंकि चैप्टर वन से पैसेज आएगा इस बार जहाँ तक चांस है। कहीं साइड में लिख लो पैसेज किन चैप्टर से आ सकता है, वन से, सिक्स से, नाइन और टेन। ये चार चैप्टर ऐसे जिनमें संभावना है कि इस बार आपके पैसेज इन्हीं में से आ जाए, वन, सिक्स, नाइन और टेन। कहीं लिख लो कि पैसेज जो आएंगे, मतलब वो चार चार नंबर वाले जो क्वेश्चन आएंगे वो इन इन चैप्टर से आ सकते हैं। एक बात तो ये। फिर चैप्टर वन में मोस्ट कौन से हैं वो लिख लो, रेजोल्यूशन, सॉरी ये रहा चैप्टर वन, रेजोल्यूशन मत देखना, इसके ऊपर ऊपर है। पहला चैप्टर में लगा लो how does think tank describe the earth. हालांकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बिकॉज पैसेज आने की संभावना, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि चैप्टर ठीक है। तो चैप्टर वन में ये लगाओ how does think tank describe the earth, second who eats the sandwich ultimately, और third how can you say that books are man's best friend, very important question है। ये तीनों क्वेश्चन आप चैप्टर वन में लगा लो। फिर आ जाओ चैप्टर थ्री में। थ्री में पहला क्वेश्चन है how can we remain mentally well, very important है। और फिर है what problems are faced by people in developing countries in, ये देखो अपना अपना जो जो कंट्री है वो डेवलपिंग कंट्री, नॉट डेवलप्ड। अपन अभी डेवलप नहीं है, विकसित नहीं है, इसलिए डेवलपिंग से क्वेश्चन आने के चांस है। इसलिए मैंने ये वाला मोस्ट लगाया कि जो डेवलपिंग कंट्री उनके पास में क्या पॉजिटिव है, मतलब स्वास्थ्य से लेके क्या क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है वो बतानी है। How can the world environment be kept in balance. और एक बात और बता दूं, और ये what do you mean by health, ये चार क्वेश्चन। एक बात और बता दूं कि इन क्वेश्चन को अगर आपने ढंग से पढ़ लिए, हाँ अगर ना एक दो क्वेश्चन ना भी आए तो ऐसी बात नहीं है, इन क्वेश्चन से आप अदर क्वेश्चन भी सोल्व कर सकते हो, क्योंकि इसमें ऐसे क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं दोनों जैसे, ये आपको और बाकी क्वेश्चन में आंसर भी लिख सकते हो, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, ये पक्की बात है। बिल्कुल आपको थ्री इडियट्स मूवी की तरह जो चतुर है उसकी तरह रटना नहीं है, आपको थोड़ा समझ के पढ़ना है। अगर समझ के पढ़ोगे तो इन्हीं क्वेश्चन से बीस क्वेश्चन से आप पचास साठ क्वेश्चन तैयार कर सकते हो। ये एक तरीका लगाना पड़ेगा क्योंकि वो पूछ क्या रहा है उसकी मीनिंग समझो, अपने आप आंसर बना लोगे, ठीक है। ऐसे आप चैप्टर फोर की बात करते हैं अपन। फोर के अंदर लगाओ what were the two major commandants of Jambaji message, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है, ईश्वरीय जो दो स्वरूप बताए थे उन्होंने वो। और what did Bishnoi sacrifice their lives for, sacrifice क्या उन्होंने केस क्या सेक्रीफाइस कर दिया था। अब इसमें सुनो, ये जो क्वेश्चन है इसमें एक क्वेश्चन और बनता है कि बिश्नोई समाज ने पेड़ों को कैसे बचाया, भाई जो ट्री थे सेव ट्री, ट्री को सेव कैसे किया, उसमें भी इसी से रिलेटेड आंसर है, लगभग ऑलमोस्ट सेम आंसर है। तो एक क्वेश्चन में दो आंसर बनते हैं, दिमाग लगाना।
फिर what message was inscribed on the copper plate, very important है। और what is Jambhoji's contribution in in the late, अब ध्यान रखना टेल सॉरी, तो what is Jambhoji's contribution in the tale. अब यहाँ पर आप ये जाम्भोजी जो ये चैप्टर, इसमें जाम्भोजी का क्या योगदान है भाई, जाम्भोजी का योगदान है वो आपको बताना है। फिर chapter six, whom does the writer call uncivilization, मतलब कि अनसिविलाइज्ड का मतलब है कि जो असभ्य कौन है, राइटर के अकॉर्डिंग असभ्य कौन है। How can you keep public place clean, आप पब्लिक प्लेस को कैसे साफ रखोगे रखोगे वेरी इंपॉर्टेंट है। How measure can we take to make clean our surrounding, अपन चारों ओर सफाई कैसे रखनी चाहिए। और what superior between the, ये बिटवीन है भाई B E T W N, between the muscle power and the brain power and why, मतलब आपको मसल पावर कहते हैं ना, अकल बड़ी भैंस, वो वाली बात है, दोनों में से कौन बेटर है और क्यों। अब आ जाओ चैप्टर एट में। चैप्टर एट में क्वेश्चन है how does prayer purify one soul, very important question. और ये गांधी जी वाला चैप्टर, चैप्टर एट कौन सा है, ये कि द डिस्कर्स ऑन प्रेयर वाला चैप्टर है, ठीक है। और what was the central idea, very important है, central idea of the speech. और what are the essential characteristics of true prayer, true prayer का मतलब है कि मतलब कि ये भी अगर यहाँ पर ट्रू प्रेयर समझ जाना, या फिर यहाँ पर चैप्टर का नाम भी आ सकता है द डिस्कर्स ऑन प्रेयर, ठीक है। फिर चैप्टर नाइन देखो, through a little kindness which I did to say many years ago, other acts of kindness have been born, explain with reference to the story A Man's True Son. हालांकि इससे पैसेज आएगा, लेकिन फिर भी दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको पढ़ने हैं कि explain the title of the story A Man's True Son, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। टाइटल को मतलब कि जो टाइटल है इसको कैसे आप साबित करेंगे कि ए मैन्स ट्रू सन। और चैप्टर वन मैंने बता दिया, बस ये आपके बुक थी पहली Golden Rays, फोर्टीन मार्क्स का मामला था, पैसेज भी लगवा दिए हैं और छः नंबर के क्वेश्चन आंसर आपको याद करने हैं, ठीक है। आज का होमवर्क है, आज ही करना है, पैसेज छोड़ सकते हो, चलो छः नंबर की तैयारी इसकी आज करनी है। अब बात आती है रेजोल्यूशन की, जो दस नंबर की है, दस और छः सिक्सटीन मार्क्स की आज ही तैयारी करनी है, जब तक नेक्स्ट वीडियो आई, जब भी आई चार बजे के समथिंग या पाँच बजे समथिंग, तब आज तब तक आपको इनको लर्न करके रखना है आज का आज। अब इसकी बात रेजोल्यूशन की, इसमें क्वेश्चन फर्स्ट चैप्टर में लगाओ, what did the Hari Singh, हालांकि हरि सिंह का जो पिछली बार इस चैप्टर्स हैं वो कैरेक्टर्स के चार रखा है, लेकिन फिर भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दो, कि Hari Singh do when the train had left, और विच क्वालिटीज़ ऑफ, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मतलब अपन स्टूडेंट्स को क्या लेना चाहिए कि which qualities of Hari Singh and Anil would student like to add to her या हिज कंडक्ट, हमें मतलब अपनी लाइफ में इनके कौन कौन से गुण हमें अपनाने चाहिए, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट से थे। अब अभी ये चैप्टर कंप्लीट नहीं है बुक, बाकी चैप्टर के मोस्ट लगवाता हूँ, ठीक है।
हाँ देखो, ज़्यादा क्वेश्चन मैं नहीं लगवाता, रिस्क लेना है अपन, रिस्क वाला चैप्टर मैंने पढ़ा है। रिस्क का मतलब स्मार्ट स्टडी करनी है। अब टाइम भी नहीं है कि बेहुदा पचास साठ सत्तर क्वेश्चन लगवा तो नहीं याद होंगे, लगा क्या कर लोगे, लगा के कर क्या लोगे, याद भी नहीं होंगे, उतना टाइम नहीं है। इसलिए बहुत टॉप लेवल के क्वेश्चन है, अच्छे से करना। इस Resolution में मामला ऐसा ही है, पाँच तीन दो का, ठीक है। तो क्वेश्चन मैंने खूब कोशिश की, ये क्वेश्चन आपको बहुत सारे क्वेश्चन तैयार करवा देंगे। जैसे कि एक तो कैरेक्टर स्केच आता है भाई हर चैप्टर से, उस बुक से भी कैरेक्टर स्केच आता है, लेकिन बिश्नोई जो थे, मतलब जाम्भोजी थे, तो उनसे कैरेक्टर स्केच पिछली बार आया था, लेकिन उनमें बाकी कैरेक्टर स्केच बनता नहीं है। जैसे एक चैप्टर जो बनाया था वो हरि सिंह वाला, उससे कैरेक्टर स्केच आ चुका, तो उस बुक से कैरेक्टर स्केच कोई ज़्यादा चांस नहीं। फिर भी जाम्भोजी को एक बार पढ़ लेना, हरि सिंह को थोड़ा सा पढ़ लेना, हरि सिंह और अनिल कौन थे उन दोनों के बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना। Golden Rays की बात कर रहा हूँ, इसमें कैरेक्टर स्केच बता दूँ तो डेफिनेटली आना पक्का है। एक तो ये hundred percent draw character sketch of Utanka, chapter आठ का है उतंका वाला, ये पक्का कैरेक्टर स्केच आ सकता है। और एक जो भोली से था चैप्टर टू भोली, वैसे भोली उन्नीस में भी आया, बीस में भी भोली आया, रिपीट होता नहीं, सिर्फ एक ही क्वेश्चन भोली वाला रिपीट हुआ, तो अब तो भोली का तो कैरेक्टर स्केच पूछेगा नहीं, लेकिन भोली की मदर का या फिर ये बिशंबर नाथ का था, एक रामलाल भी है, आप चाहो तो वो भी क्वेश्चन देख सकते हो कि ड्रॉ स्केच ऑफ रामलाल, क्योंकि ड्रॉ स्केच हर साल आता है, सॉरी कैरेक्टर स्केच, तो एक रामलाल वाला भी देख लेना। तीन क्वेश्चन इसके चैप्टर के तैयार करना है। एक ये भी है, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर कैरेक्टर स्केच ना आया तो ये आ सकता है। चैप्टर देखो मैंने फर्स्ट में कोई मोस्ट नहीं लगवाया, फर्स्ट में चांस नहीं है बिल्कुल, फर्स्ट में कोई मोस्ट नहीं है। सेकंड लगवा दिया, चौथे के अंदर भी कोई चांस नहीं है शायद, है ना, और छठे में भी कोई चांस नहीं है, ठीक है। आठवें में आ सकता है, नौवें में कोई चांस नहीं है, ग्यारह बारह में, फिर ग्यारह और बारह के अंदर बस। ये मैंने बहुत बड़ी रिस्क है, ये क्वेश्चन नहीं आएंगे इनसे, बहुत ही कम चांस है। पहले इनको करो, टाइम रहता है तो फिर कुछ करना, बात ये है मेरी कहनी, ठीक है। स्मार्ट स्टडी से ही कहते हैं। तो ये तीन चार क्वेश्चन तो लगा लो आप इसके कि write and note on the school teacher as well as education is the life of Bholi, बिल्कुल सही है कि जो टीचर की एजुकेशन है उसकी भोली की लाइफ में क्या प्रभाव पड़ा। और आठवां what is the moral, एक ये मॉरल वाले क्वेश्चन पक्के आते हैं भाई, अगर कैरेक्टर स्केच नहीं आता तो मॉरल आ जाएगा, इसका मॉरल नहीं तो फिर ये मॉरल तो पक्का ही है, मतलब मॉरल मतलब हमें क्या नैतिक शिक्षा मिलती है, तो ध्यान रखना what is the moral of story Utanka's Guru Dakshina, और what wisdom what wisdom and truth did Utanka's finally realise, और who took away the earrings, ये अर्निंग नहीं इयरिंग्स है, मतलब वो कानों वाली इयरिंग्स जो होती है, हाउ, और what is Guru Dakshina, Guru Dakshina क्या है, ये सब बात है, ठीक है। चैप्टर ग्यारह की बात करें, what did the peasant say when he did not find his bread under the cot, किसान वाला ही चैप्टर ग्यारहवां। और फिर एक question what is the moral तो हो ही गया। और फिर एक और एक question what did the peasant grow rich, कैसे धनी बन गए तो अपनी मेहनत करके, वो सब बातें हमें शिक्षा मिलती है, बातें इसमें लिखना है। फिर चैप्टर बारह what is the message of the story explain, मतलब ये जो आपकी चैप्टर है, इस चैप्टर से जो बारहवां चैप्टर है बहुत इंपॉर्टेंट, इस चैप्टर का नाम ही Resolution है।
संकल्प, Resolution है इस चैप्टर का नाम भी। तो ये हमें क्या शिक्षा देता है, वेरी इंपॉर्टेंट है। और हाउ कैन वी, इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो ये है, देखो ये ये भी इंपॉर्टेंट है, ट्रीज का क्या महत्व है। वैसे चारों क्वेश्चन पढ़ लेना, ये कहीं ना कहीं आपको चारों क्वेश्चन बहुत हेल्प करेंगे। क्वेश्चन कैसा ही आ जाए, इससे क्वेश्चन कैसा आ जाए कि हमें बारिश के जल को कैसे बचाना चाहिए, रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो है उसे हमें कैसे बचाना चाहिए, हमें मतलब कैसा भी घूम फिर के इन चारों क्वेश्चन मेंशन है। तो यही तो मैं कह रहा हूँ, रटना नहीं है, स्मार्ट स्टडी करनी है, समझ गए। How can we help in solving the problem water crisis, where did all the villagers go and why, और what is the role of trees water. मतलब इस ये क्वेश्चन ऐसे हैं, भले ही जैसे तीन और ये चार मान लो, इसमें चारों करते हो तो चार और चार आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, पंद्रह सोलह जितने भी क्वेश्चन हैं और उसमें बीस, ये तीस पैंतीस क्वेश्चन ईजिली आप शाम के पाँच बजे तक कर लो, पाँच बजे करीब फिर वीडियो मिल जाएगा। लेकिन कसम खानी है कि ये याद करूंगा या करूंगी अभी के अभी, आज के आज, ठीक है। फुल्ली प्रैक्टिस करो, जिसको पहले से लर्न है बहुत अच्छी बात है, फिर से रिवीजन हो जाएगा। और जो फुल कोर्स की तैयारी करें वो अपनी फुल कोर्स की तैयारी करते रहना, लेकिन इनको पहले ज़रूर ज़रूर देखना, ये एक स्मार्ट स्टडी है, ठीक है। अब टाइम नहीं है कि पूरी बुक को फिर से पढ़ा जाए, नहीं है टाइम, ठीक है। जिसने पढ़ रखी है वो बात अलग है, ठीक है, ओके।